Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ cabbage cheesepockets. बहुत इजी रेसिपी है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और ज़्यादातर सारी चीज़ें इसमें हेल्दी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने ली है आधी पत्ता गोभी और उसको कद्दूकस करके मैं एक तरफ रख लेती हूँ। और एक बॉल में मैंने ले लिया है आटा, उसमें डाल रही हूँ मैं तीन स्पून के अराउंड मैदा और तीन स्पून के अराउंड मैं लूँगी सूजी। थोड़ी सी मैंने डाली है इसमें अजवाइन, हाफ स्पून के अराउंड डाला है नमक, दो स्पून दही। बाकी मैं इसमें डालूंगी पानी और इसका डो प्रिपेयर करना है हमें। जैसे आप रोटियों के लिए डो बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही। ये देखिए डो प्रिपेयर हो गया है। अब मैं इसको सिक्स पोर्शंस में डिवाइड कर ले रही हूँ। और ये देखिए लोई को हमें बेल लेना है, जैसे आप रोटी बेलते हैं बिल्कुल उसी तरीके से, पर हमें पतला बेलना है, रोटी से थोड़ा और पतला, जितना भी पतला आप बेल सकते हैं। ये देखिए उसके बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी थोड़ा सा बटर। मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है, आप चाहें तो ऐसे ही डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बटर को मैंने इसके ऊपर लगा दिया है। अब मैं इसके ऊपर रखूंगी जो पत्ता गोभी हमने कद्दूकस की थी, मैंने उसको पानी नहीं निकाला है, उसके साथ ही हम इसे यूज़ करेंगे। ये देखिए एकदम सेंटर में मैंने इसको रख दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं फैलाएंगे। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी ओरेगानो, इसको मैं पूरे में स्प्रिंकल कर दूंगी। ये देखिए मैंने पूरे में स्प्रिंकल कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चीज़, वो भी मैं सेंटर में ही रखूँगी बिल्कुल। अब इसको हम बंद कर देते हैं। ये देखिए बहुत आराम से। ये देखिए बिल्कुल जिस तरह से मैं कर रही हूँ इस तरीके से आप कर सकते हैं इसे। और ये तैयार हो गया है। इसे मैं एक तरफ रख ले रही हूँ। और ये देखिए पैन मैंने ले लिया है, इसको ग्रीस कर लिया है मैंने और इसके ऊपर इसे रख देते हैं। तब तक मैंने बाकी शीट्स भी तैयार कर ली हैं। और ये देखिए इधर से सिक गया है। अब इसको पलट देते हैं। वाह देखिए कितना बढ़िया सिका है एकदम। हल्का सा इसे दबाएंगे इस तरीके से और इसे दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। ये देखिए क्या बढ़िया गोल्डन एकदम सिका है। हल्का हल्का इसे दबाते रहेंगे और ये एकदम सिक चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हमें बाकी भी सेक लेने हैं। ये देखिए मैं बाकी भी इस तरीके से ही सेक लूँगी।
चलिए सर्व करते हैं इसको। मैं सेंटर से इस तरीके से कट कर लूँगी। एकदम से हाथ ना लगाएं, बहुत ज़्यादा गर्म होगा। ये देखिए बहुत गर्म है। और ये देखिए सेंटर में से मैं आपको दिखा रही हूँ कितना बढ़िया सिका है और जो चीज़ है वो भी कितना बढ़िया लग रहा है। चलिए सर्व कर लेते हैं इसे। आप अपनी किसी भी पसंदीदा चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने इसे मीठी चटनी और हरी चटनी के साथ सर्व किया है। बहुत ज़्यादा बढ़िया रेसिपी है, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। ये देखिए एकदम बढ़िया सीखते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगता है इसमें। Thank you so much friends for watching my channel. Bye bye.